पहाड बारिश और मौसम की मार से कई हाथसों का शुकार हो रहे हैं लेकिन किनौर में जो हाथसा हुआ उसने कई परिवारों को तोड़ कर रख दिया सबसे पहले आपको वही दर्दनाक तस्वीरे दिखाते हैं कैसे किनौर के नीगो सारी और चोरा के बीच अचानक पहाड का एक बड़ा हिस्सा तूट गया जुसकी चपेट में हिमाचल रोडवेज की एक बस समेत दो गाड़िया आ गए भूरों कि यह आज साथ है कि यह आं इससारी का यह आए जोड़ आई जोड़ा करोके आखेट है जोड़ बस साटिस ओर आपको तेको निच्छे क्या हुआ थे को यह तोननो रोड़ बंद रिये इस ने को तेको अभी और कटी रहे यह है ना जी हां हर तरफ चीखों पुकार मच गई मलवे में 30 से 44 लोग दब गए इसके साथ ही दोकार भी इस हादसे का शिखार हो गई अब आपको रेस्क्यू की तस्वीरे दिखाते हैं किस तरीके से एंडियारीफ की टीम लगातार रेस्क्यू ऑपरेशन में जुटी होई है देखा आपने किस तरह लोग जिंदगी और मौत के भी जंग लड़ रहे हैं हलाकि किन्नौर के हादसे पर मुख्यमंतरी ज्ज्वराम ठाकुर पैनी नज़र बनाई हुए हैं उन्होंने अधिकारियों से राहत बचाव कारे तेज करने के निरदेश भी दिये हैं मुख्य मंत्री जराम ठाकुन ने कहा कि मैंने पुलिस और स्थानी प्रिशासन को बचावा भ्यान को चलाने का निर्देश दिया है NDRF को भी अलर्ट पर रखा है इसके साथ ही PM मोदी ने भी ट्विट कर हर संभव मदद करने का आश्वाशन दिया है इसके साथ ही किन नौर में हुए हाथसे को लेकर ग्रह मंत्री अमित शाह ने हिमाचल के मुख्य मंत्री से फोन पर बात चूइत की है ग्रह मंत्री ने मुखे मंत्री से घटना के ज़ानकारी ली, इसके साथ ही उन्होंने DG और ITBP से भी बात्च्रीत की है ग्रह मंत्री ने प्रभाबित इलाकों में जल्द से जल्द सुविदाएं पहुचाने के निर्देश दिये हैं इसके साथ ही लोगों को घटना स्तल से निकालने के निर्देश भी जौरी कर दिये गये हैं आपको बताया दें कि लागातार प्रशासन और टीम लोगों का रेस्क्यू कर रहा है फिलाल मेरे साथ इतना ही देश और दुनिया की तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे हैं हमारे साथ नमस्कार